एस्ट्रोनॉट्स ने दिसंबर 2021 में पृथ्वी के नज़दीक दो ऐसे Black holes ढूंढ निकाले हैं, जिनका कंबाइंड मास 16 करोड़ सूरज के बराबर है। और सबसे ज़्यादा खतरनाक और हैरानी की बात तो ये है कि ये दोनों आपस में जुड़ भी सकते हैं। और अगर ये दोनों पृथ्वी और सूरज के पास आ जाएँ तो वो भी हमारे सोलर सिस्टम का नामो निशान ही मिट जाएगा। फ्यूचर में जब हमारे वैज्ञानिक space ट्रैवल करने निकलेंगे, तब ये black hole उनके लिए सबसे बड़ा खतरा साबित होंगे। भविष्य में space ट्रैवल के लिए इन खतरों को टालने के लिए हमें एक space मैप की ज़रूरत पड़ेगी। और इतने एडवांस होने के बावजूद भी हम अब तक ये नहीं जान सके कि कौन सा black hole हमारे अंत का कारण बनेगा। इन Black holes के इतने मिस्टीरियस होने के पीछे एक कारण ये भी है कि हम आज तक नहीं जान पाए कि इन ऑब्जेक्ट्स का रास्ता कौन सा है। वैज्ञानिकों की टीम ने हाल ही में टेलीस्कोपियम कॉन्स्टलेशन में एक ऐसे स्टार सिस्टम को ढूंढ निकाला है जिसके black hole भी हैं। वैसे तो ये black hole सूरज से पाँच गुना ज़्यादा भारी है, लेकिन इसकी डेंसिटी इतनी ज़्यादा है कि इसका डायामीटर सिर्फ 30 किलोमीटर है। और वहीं ये सूरज के 13 लाख किलोमीटर के डायामीटर के सामने कुछ भी नहीं है। ये black hole पृथ्वी से हज़ार लाइट ईयर्स की दूरी पर है, जो इसे पृथ्वी के लिए सबसे खतरनाक black hole बनाता है। इस black hole की तरह ही पृथ्वी से कई लाइट ईयर्स दूर मोनोसेरस कॉन्स्टलेशन का एक black hole भी सूरज से 2.6 गुना भारी है, मगर इसका डायामीटर सिर्फ 10 किलोमीटर है। और ये 10 किलोमीटर डायामीटर का black hole भले ही हमें छोटा लगे, मगर ये अपने हॉट स्टार को एक सॉफ्ट बॉल की तरह स्क्वैश कर सकता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक सिर्फ हमारी मिल्की वे में ही एक करोड़ से भी ज़्यादा Black holes मौजूद हैं। ये Black holes इतने छोटे होते हैं कि इन्हें ढूंढ पाना बेहद मुश्किल है, लेकिन अभी के लिए ये Black holes हमारे लिए इतना बड़ा खतरा नहीं है। पृथ्वी से 26 लाइट ईयर्स दूर सैजिटेरियस कॉन्स्टलेशन में मौजूद सैजिटेरियस ए स्टार का black hole पृथ्वी का अब तक का सबसे नज़दीकी black hole है। चौतालीस बिलियन किलोमीटर डायामीटर वाला ये black hole, इसका वज़न 40 लाख सूरज के बराबर है। अगर पृथ्वी और सूरज के बीच हम इन Black holes को रखना चाहें तो यहाँ ऐसे सिर्फ तीन Black holes ही रखे जा सकते हैं। साइज़ में इतना बड़ा होने के बावजूद ये black hole हमारी गैलेक्सीज के black hole के सामने कुछ भी नहीं है।
हमारी पृथ्वी से 300 मिलियन लाइट ईयर्स दूर कॉमा वैली कॉन्स्टेलेशन के सेंटर में मौजूद black hole का मास 21 बिलियन सूरज मास के बराबर है। इस black hole की ग्रेविटी फोर्स 70 बिलियन किलोमीटर तक काम करती है। ये साइज़ इतना बड़ा है कि इसमें हमारे सोलर सिस्टम जैसे तीन सोलर सिस्टम समा सकते हैं। लेकिन ये black hole भी टेन सिक्स वन के सामने कुछ भी नहीं है। टेन सिक्स वन वैज्ञानिकों द्वारा डिस्कवर किए गए अब तक का सबसे बड़ा black hole है। बयालीस बिलियन किलोमीटर डायामीटर वाला ये black hole इतना बड़ा है कि इसमें 11 सोलर सिस्टम समा सकते हैं। लेकिन आज हम जिस टेन सिक्स वन black hole को देखते हैं, वो आज से 10 बिलियन साल पुराना है। Black hole जैसे मिस्टीरियस चीज़ों को सिर्फ एलन मस्क जैसे जीनियस ही सॉल्व कर सकते हैं। पृथ्वी को सिर्फ इन Black holes की ग्रेविटी से ही खतरा नहीं है, बल्कि ये जिस तरह की पल्स इन प्लैनेट्स पर डालता है, हमें उससे भी खतरा है। उदाहरण के लिए आप टेन सिक्स वन को ही देखें, ये अपनी एफिशिएंसी को ही ले सकते हैं। एफिशिएंसी एक black hole के चारों तरफ घूमने वाले मेटल्स की वो रिंग होती है जिसमें temperature millions of degree centigrade होता है। फ्यूचर में अगर हमारी पृथ्वी गलती से भी इसके थोड़ा पास चली जाए तो बस कुछ ही नैनो सेकंड्स में हम जलकर भस्म हो जाएंगे। अगर हम टेन सिक्स वन black hole के डेंजर की बात करें तो ये पूरा लाइट ईयर है। पृथ्वी से 53 लाइट ईयर्स दूरी पर मौजूद ये विशाल आकार का black hole 5000 लाइट ईयर लंबा जानलेवा रेडिएशन वाला एरिया बनाता है। अगर ये किसी स्पेसशिप के संपर्क में आ जाए तो ये उस स्पेसशिप को जलाकर राख कर देगा। लेकिन पृथ्वी से दो बिलियन लाइट ईयर दूर हरकल्स कॉन्स्टलेशन में मौजूद ये black hole चार्ज पार्टिकल्स के दो ऐसे फाउंडेशन सबमिट करता है जिसकी लिमिट 15 लाख लाइट ईयर्स है। ये लेंथ इतनी ज़्यादा है कि इसमें 11 मिल्की वे गैलेक्सीज फिक्स की जा सकती हैं। ये चार्ज पार्टिकल्स इतने पावरफुल हैं कि पावरफुल से पावरफुल इलेक्ट्रिकल सिस्टम भी इसमें काम नहीं कर सकता और वैज्ञानिक आज तक ये पता नहीं लगा सके कि इन Black holes के आसपास का ये एफिशिएंसी प्लाज्मा गेट और ये चार्ज पार्टिकल्स के फाउंडेशंस क्यों बनते हैं। पृथ्वी से 13 बिलियन लाइट ईयर्स दूर मौजूद सेक्सटेंस कॉन्स्टलेशन में एक बिलियन सूरज के बराबर मास का एक ऐसा black hole है जिसके आसपास गैलेक्सीज का एक पूरा जाल बना हुआ है। और सबसे हैरान करने वाली बात तो ये है कि ये इतना बड़ा जाल रिवर्स बनने के सिर्फ एक बिलियन साल बाद ही बना है।
अगर हम किसी black hole के बनने के प्रोसेस के हिसाब से इसे देखें तो इतना बड़ा जाल इतने कम समय में बन पाना इम्पॉसिबल है। इसी तरह का एक और मिस्टीरियस black hole है, जो कि बिल्कुल ही एम्प्टी है। मतलब कि इस black hole के आसपास मैटर तो है, लेकिन ये black hole उस मैटर को ऑब्जर्व नहीं कर पा रहा है। किसी अननोन फोर्स के कारण इस black hole के आसपास मौजूद गैसेस भी ठंडी हो चुकी हैं और ये नए नए स्टार को प्रोड्यूस करने लगा है। इसके अलावा हाई कलसी कॉन्स्टेलेशन की गैलेक्सी में मौजूद एक सुपर मैसिव black hole आज की तारीख में ख़त्म हो चुका है, लेकिन कुछ रेडियो एजेंसी के मुताबिक ये black hole 1061 black hole से भी बड़ा था और 1061 जितने बड़े black hole को ख़त्म होने में कई बिलियन साल लग जाएंगे, लेकिन ये black hole कुछ ही बिलियन सालों में नष्ट हो गया है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इस black hole का इतना जल्दी ख़त्म होना इम्पॉसिबल है, लेकिन ये black hole इतना जल्दी कैसे नष्ट हो गया, ये भी एक मिस्ट्री बनी हुई है। ये black hole हमसे काफ़ी दूर है, लेकिन एक साइंटिफिक थ्योरी के मुताबिक Black holes हर जगह होते हैं। इन Black holes के साथ बस इतना है कि कुछ black hole nitrogen fix site में कैद होकर रह गए हैं। वो ना ही वो हो पा रहे हैं और ना ही ख़त्म हो पा रहे हैं। इस थ्योरी के मुताबिक पृथ्वी की हर एक बड़ी सिटी में एक black hole ज़रूर है, लेकिन ये black hole कहाँ है ये कोई नहीं जानता। अगर इस पूरे वीडियो को समराइज़ किया जाए तो हम ये कह सकते हैं कि black hole हमारे universe का सबसे मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट है। वीडियो में दी जानकारी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।